हेलो स्टूडेंट्स, दोबारा स्वागत करते हैं आपका द हमारी ग्रेट जीनियस ऐप पर, हमारे प्लेटफॉर्म पर दोबारा स्वागत करते हैं। तो हमने लास्ट क्लास में क्या डिस्कस किया? लास्ट क्लास में हमने accounting के बारे में सीखा, accounting के मीनिंग के बारे में सीखा, accounting के ऑब्जेक्टिव के बारे में सीखा, accounting की लिमिटेशन पढ़ी, हमने बेनिफिट्स भी पढ़े accounting के क्या हैं, लिमिटेशन भी पढ़ी accounting की क्या हैं, और accounting में होना क्या चाहिए, accounting की फीचर क्या होनी चाहिए, हमने वो भी डिस्कस करी। तो बट बेटा क्या हुआ, लास्ट क्लास में हम कुछ टर्म्स यूज कर रहे थे, जैसे कि बार बार मैं आपको एसेट वर्ड के बारे में बता रहा था, बार बार आपको कैपिटल वर्ड के बारे में बोल रहा था, बार बार लाइबिलिटी के बारे में डिस्कस कर रहे थे। बट बच्चा क्या होता है कि हमें फर्स्ट चैप्टर में ये नहीं पता था कि sir accets का मीनिंग क्या है, लाइबिलिटीज का मीनिंग क्या है। हमने बेसिक बेसिक थोड़ा डिस्कस किया, बट आज हम डिस्कस कर रहे हैं बेटा हमारी accounting टर्मिनोलॉजी के बारे में। accounting टर्मिनोलॉजी क्या होती है? accounting में जिन वर्ड्स का हम यूज करेंगे उन वर्ड्स का मीनिंग क्या है। हम प्लस वन में, हम प्लस टू में उन वर्ड्स से रूबरू होंगे और उन वर्ड्स का मीनिंग क्या है हम आज डिस्कस करने वाले हैं हमारे सेकंड चैप्टर में, जिसका नाम है Basic Accounting Terms. और Basic Accounting Terms को बोलते क्या हैं? accounting टर्मिनोलॉजी, कि accounting में कौन-कौन से वर्ड्स यूज होने वाले हैं, उन वर्ड्स का मीनिंग पढ़ेंगे आज। तो हमारा आता है बेटा accounting टर्मिनोलॉजी। सबसे पहला जो हमारा डिस्कस करेंगे, हम डिस्कस करेंगे बेटा हमारा economic unit. What do you mean by economic unit? Economic का मतलब क्या होता है? इकोनॉमिक का मतलब होता है sir पैसे से। इकोनॉमिक का मतलब क्या होता है? ऐसी कोई यूनिट जो क्या कर रही है, पैसा कमा रही है, उसको बोलते हैं इकोनॉमिक यूनिट। जैसे हमारी बेटा ग्रेट जीनियस ऐप है, हम एक सर्विस प्रोवाइड कर, सर्विस प्रोवाइडर हैं। किस सेक्टर में? एजुकेशन सेक्टर में। हम भी इकोनॉमी का पार्ट हैं। आप बेटा, आप जिस स्कूल में टीच पढ़ते हैं, स्टडी करते हैं, आपका स्कूल भी इकोनॉमी का पार्ट है। तो ये सारी इकोनॉमिक्स होती है। तो इकोनॉमिक यूनिट क्या होती है? इकोनॉमिक यूनिट बेटा जिसमें कुछ ना कुछ क्या इन्वॉल्व हो, पैसे के इन्वॉल्वमेंट हो। तो they two type, there are two type of economic unit. First one in is business unit and second one is non business unit. देखिए बेटा, हम पहले डिस्कस करेंगे business के बारे में। Business यूनिट क्या होती है? Business यूनिट, यूनिट क्या होती है? जिसका मोटिव हमारा क्या है, प्रॉफिट कमाना होता है। वो यूनिट जिसका मोटिव प्रॉफिट कमाना है।
एक मेरा एक business है, मेरा क्लोज शॉप है, मेरा एक रेस्टोरेंट है, मैं क्या करता हूं, प्रॉफिट कमाने के लिए काम करता हूं, वो मेरी business यूनिट है बेटा, ठीक है। आपके भी कुछ ना कुछ बिजनेसेस होंगे बेटा, वो बिजनेसेस किस लिए हैं, प्रॉफिट कमाने के लिए हैं, सर्विस सेवा करने के लिए तो नहीं बैठते ना, बट हाँ हम सेवा करने के लिए गुरुद्वारा, मंदिर, टेम्पल में जरूर जाते हैं, जहां हम क्या करते हैं, सेवा करते हैं। Sir फिर वो क्या हुआ बेटा, वो हुआ नॉन business यूनिट। वो क्या हुआ, नॉन business यूनिट। आज हम डिस्कस कर रहे हैं बेटा business यूनिट के बारे में। तो business यूनिट क्या है? business यूनिट जिसका मोटिव क्या होगा, प्रॉफिट कमाना होगा। जिसका मोटिव क्या होगा, प्रॉफिट। Sir प्रॉफिट कैसे कमाएंगे? प्रॉफिट कमाने के लिए क्या करना पड़ेगा बेटा, हमें एक्सचेंज करना पड़ेगा। किस चीज का? हमें गुड्स एक्सचेंज करनी पड़ेंगी, सर्विस एक्सचेंज करनी पड़ेगी। देखिए बेटा, या तो मैं क्या करता हूं, आपको पेन, पेंसिल, स्टेशनरी और बुक सेल करता हूं। ये क्या है sir? गुड्स है। गुड्स का मतलब क्या है? कोई चीज है। मैं आपको बुक सेल कर रहा हूं, वो क्या है? गुड्स है। मैं आपको टीच कर रहा हूं, ये क्या है sir? ये सर्विसेज है। डॉक्टर क्या करता है? डॉक्टर सर्विस प्रोवाइड करता है। लॉयर क्या करता है? वो भी सर्विस प्रोवाइड करता है। तो business क्या है? प्रोवाइडिंग, पहला business का मोटिव क्या होता है? Profit. Main motive of business is to earn profit. Business का मोटिव क्या है? प्रॉफिट कमाना है। प्रॉफिट कैसे कमाते हैं? प्रॉफिट कमाएंगे by providing services and selling goods. हम सर्विस प्रोवाइड करेंगे और हम क्या करेंगे, गुड्स को सेल करेंगे, वहां से हमें प्रॉफिट आएगा। ओके, और उसके बाद नॉन business यूनिट क्या होती है? नॉन business यूनिट नाम से स्पष्ट हो गया, इसमें हम business नहीं करने वाले, हमारा मोटिव प्रॉफिट कमाना नहीं होगा। Sir फिर और क्या होगा? हमारा मोटिव होगा, हमारी प्रायोरिटी होगी सर्विस देना, सेवा करना। ओके, तो main motive is not to earn profit, हमारा मोटिव प्रॉफिट कमाना नहीं है। हमारा मोटिव है क्या sir? Render services to the member and the society. समाज के लिए कुछ सर्विस प्रोवाइड करना या फिर हमारे मेंबर्स जो हैं उनके लिए सर्विस प्रोवाइड करना हमारा मेन मोटिव रहेगा। तो ये हमारे बेटा इकोनॉमिक यूनिट है। There are two type of economic unit, business and non business unit. Okay, तो नेक्स्ट वन इज आता है हमारा, yes, first business, uh, business transaction. Second terminology is business transaction. Sir आपने फर्स्ट चैप्टर में बहुत बार आपने ट्रांजैक्शन वर्ड यूज किया, तो आज हम डिस्कस करेंगे कि business ट्रांजैक्शन का मीनिंग क्या है, business ट्रांजैक्शन होती क्या है। तो बेटा देखिए business ट्रांजैक्शन क्या है। सबसे पहले it is a economic activity, it is a economic activity. ये हमारी क्या है, इकोनॉमिक एक्टिविटी है।
इकोनॉमिक एक्टिविटी है। इकोनॉमिक एक्टिविटी कैसे है? इकोनॉमिक एक्टिविटी मतलब क्या है? इसके अंदर पैसे की इन्वॉल्वमेंट है, इसके अंदर प्रॉफिट की इन्वॉल्वमेंट है। तो business ट्रांजैक्शन क्या है? First one, it is a economic activity, और ऐसी इकोनॉमिक एक्टिविटी जिससे क्या हो जाए, change in our financial position, change in our financial position. Financial position क्या होता है sir? फाइनेंशियल पोजीशन होता है बेटा कि हमारे पास, हमारी प्रॉपर्टी में, मेरी एसेट में, मेरी लाइबिलिटी में कुछ चेंज आ जाए। जैसे कि sir, जैसे बेटा कि मेरी एक शॉप है, आप मेरे पास आए कुछ गुड्स परचेज करने के लिए, मैंने आप, आपको गुड्स सेल किया, आपसे आपने मुझसे टेन थाउजेंड का गुड्स बाय किया, आपने मुझसे, मेरी मोबाइल शॉप है, आपने एक रियलमी का, एम आई का, आईफोन, कोई भी फ़ोन आपने मुझसे परचेज किया, मैंने आपको फ़ोन दिया बेटा और आपसे क्या लिए, पैसे लिए, और पैसे मेरी पॉकेट में आए तो क्या बन गया sir, वो उसको क्या बोलते हैं sir, कैश बोलते हैं। कैश क्या होता है sir, हमारी प्रॉपर्टी होता है। देखिए बेटा, मैंने गुड सेल की, सेल करने से मेरे पास कैश आया, मेरे पास कैश आने से मेरी जो एसेट है वो इंक्रीज हो गई। पहले मेरे पॉकेट में फाइव थाउजेंड कैश था, अब मेरी पॉकेट में बेटा फिफ्टी फाइव थाउजेंड कैश है। तो मेरी फाइनेंशियल पोजीशन में चेंज आया कि नहीं आया बेटा? चेंज आया। तो business ट्रांजैक्शन क्या है? एक इकोनॉमिक एक्टिविटी है जिससे क्या होता है, हमारी फाइनेंशियल पोजीशन में चेंज आता है। क्लियर बेटा? अब उसके बाद हम डिस्कस करते हैं business ट्रांजैक्शन की फीचर क्या है। Business ट्रांजैक्शन की फीचर क्या है? तो business ट्रांजैक्शन की फीचर क्या होती है बेटा? सबसे पहले इसमें हम क्या करते हैं, इसमें ट्रांसफर होता है गुड्स एंड सर्विसेज का। इसमें ट्रांसफर किसका होता है? गुड्स एंड सर्विसेज का इसमें ट्रांसफर होता है। हम इसमें क्या करते हैं, या तो आप कोई गुड्स सेल करेंगे या आप कोई सर्विस सेल करेंगे। अब देखिए बेटा, हम यहां पर क्या कर रहे हैं, डॉक्टर क्या करता है, टीचर क्या करता है, अपनी सर्विस प्रोवाइड करवाता है। तो यहां पर हम ट्रांसफर करेंगे किस चीज का, गुड्स का और सर्विसेज का। उसके बाद business ट्रांजैक्शन के दो एस्पेक्ट होते हैं। There are two aspect in a business transaction, one will be debit and other will be credit. एक एस्पेक्ट डेबिट का होगा, एक एस्पेक्ट क्रेडिट का होगा। तो हमारी पूरी accounting में हम डिस्कस करेंगे, हमारी पूरी accounting में दो साइड होती हैं। हमारी पूरी accounting में डबल, डबल एंट्री सिस्टम से हम काम करते हैं। One is debit and other will be credit. Okay, और there are two type of transaction, internal transaction and external transaction. Sir ये क्या होता है? इंटरनल का मतलब क्या होता है बेटा? With in a business. External का मतलब क्या होता है? आउटसाइडर, है ना। एक्सटर्नल का मतलब आउटसाइड द business. तो business के जो अंदर ट्रांजैक्शन होंगी उनको बोलेंगे इंटरनल ट्रांजैक्शन, और business के जो बाहर ट्रांजैक्शन होंगी उनको बोलेंगे एक्सटर्नल ट्रांजैक्शन। Business के अंदर ही क्या, कौन सी ट्रांजैक्शन है? देखिए बेटा, ओनर और बिजनेसमैन दोनों ही वैसे सेपरेट एंटिटी हैं, बट अगर business बिजनेसमैन से कोई डील कर रहा है, बिजनेसमैन ने कैपिटल इन्वेस्ट किया, business हमारे पास ओनर, हमारे पास एम्प्लॉइज हैं, हमने उनको सैलरी पे किया, तो business हमारी, हमारे पास एसेट है, एसेट पर क्या लगा? डेप्रिसिएशन लगा। ये डेप्रिसिएशन क्या होता है इसके बारे में भी डिस्कस करेंगे बेटा। तो business के अंदर जो भी लेन देन होंगे वो कौन से होंगे? इंटरनल। business के अंदर जो होंगे वो कौन से होंगे? इंटरनल। और जो business के बाहर होंगे बेटा उसको क्या बोलेंगे? एक्सटर्नल। तो there are two type of business transaction. Okay, और उसके बाद क्या होता है? Change must be capable of bring expressed in term of money. जो चेंज आएगा, चेंज आएगा पैसे में चेंज आना चाहिए। मैंने आपको मोबाइल सेल किया और मेरे, मेरे को क्या मिला? कैश मिला, तो कैश में चेंज आना चाहिए, money मोनेटरी टर्म में चेंज आना चाहिए। तो ये हमारी business ट्रांजैक्शन की कुछ फीचर हैं। देखिए बेटा, business ट्रांजैक्शन, आ, एक इकोनॉमिक एक्टिविटी है जिससे होगा क्या? चेंज आएगा। किस चीज में? फाइनेंशियल पोजीशन में चेंज आएगा। क्लियर बेटा? तो ये हमारी business ट्रांजैक्शन है। इसके बाद आता है हमारा इवेंट। sir इवेंट क्या होता है? Event is a result of business transaction. Business transaction करने से जो रिजल्ट आया, रिजल्ट क्या आया? मेरे पास कैश आ गया, मेरे पास कैश आ गया और मेरा स्टॉक कम हो गया। ये क्या है? ये sir एक इवेंट है। आप सुनते हैं ना बेटा, इवेंट मैनेजमेंट। इवेंट क्या होते हैं? एक घटना हो गई। एक घटना क्या हुई? जो business ट्रांजैक्शन कहीं की, जो उसका रिजल्ट आएगा वो हमारा क्या है? इवेंट है बेटा। तो इवेंट देखिए कैसे बेटा, हमने सेल करी, सेल कितने की करी? 4 लाख रुपए की, और जो प्रोडक्ट हमने सेल किया उसकी कॉस्ट हमें क्या पड़ी थी? 3 लाख रुपीस, और जो प्रॉफिट कितना आ गया? 1 लाख रुपीस। तो ये क्या है? ये एक business ट्रांजैक्शन है। ये क्या है? business ट्रांजैक्शन है। जैसे बेटा मैंने आपको मोबाइल सेल किया, मेरे मोबाइल की सेल वैल्यू क्या है? मैंने आपको 50,000 में एक आईफोन सेल किया और उसकी कॉस्ट क्या आई बेटा? उसकी कॉस्ट आई मुझे 45,000। ये क्या है sir? ये business ट्रांजैक्शन है। ये क्या है? business ट्रांजैक्शन है। sir इसका रिजल्ट क्या आया? इसका रिजल्ट आया मुझे प्रॉफिट हुआ कितना? 5,000। मुझे प्रॉफिट हुआ कितना? 5,000। तो जो मेरा प्रॉफिट है वो मेरे लिए क्या है? इवेंट है। जो ये ट्रांजैक्शन का रिजल्ट आया है वो मेरे लिए क्या है? इवेंट है। तो इवेंट का मतलब क्या होता है? ट्रा-, अपने, अ, result of a business transaction. Clear बेटा? Result of a business transaction. उसके बाद हमारा आता है बेटा, अब आते हैं, बड़ा ही अच्छी टर्म है ये अकाउंट की। हमें, हम ये टर्म ना अकाउंट्स वर्ड बार बार, हमारा सब्जेक्ट का नाम ही accounting है, हमारे सब्जेक्ट का नाम ही अकाउंटेंसी है। बार बार हम अकाउंट्स वर्ड का यूज तो बार बार करेंगे बेटा। अगर आप जब प्रैक्टिकल क्वेश्चन करेंगे तो दिन में आप अपने नाम से ज्यादा, आप किसी टीचर के नाम से ज्यादा, अपने फ्रेंड्स के नाम से ज्यादा ज्यादा बार मम्मी पापा बोलने से ज्यादा बेटा अकाउंट्स वर्ड का यूज करेंगे। तो बेटा अकाउंट्स वर्ड यूज करेंगे तो आपको उसके बारे में पता होना चाहिए कि अकाउंट होता क्या है बेटा, है ना। तो अकाउंट्स क्या होता है, सबसे पहले अकाउंट बेटा, अकाउंट की दो साइड होती हैं, एक साइड होती है डेबिट और एक साइड होती है क्रेडिट। सबसे पहले ये देखिए बेटा, ऐसे इस फॉर्म में, टी फॉर्म में आपको अकाउंट मिलेगा। एक साइड क्या होती है डेबिट और दूसरी साइड क्या होती है क्रेडिट। ओके ओके, अच्छा sir होता क्या है ये तो बताइए। तो आपने साइड बता दी उसकी कि डेबिट होती है और क्रेडिट होती है, बहुत अच्छी बात है बेटा। तो अकाउंट्स क्या होता है, where same nature transaction. Same nature transaction का मतलब क्या हुआ? सेम नेचर का मतलब है राजन sir से रिलेटेड सारी ट्रांजैक्शन को, राजन sir से रिलेटेड सारी ट्रांजैक्शन को एक जगह पर रिकॉर्ड करना, एक जगह पर। जैसा कि आप क्लासिफिकेशन में करते थे, आपने लास्ट चैप्टर में क्लासिफिकेशन पढ़ा, उसका मतलब क्या था? Classification is the process of grouping the transaction of one nature. एक जैसी ट्रांजैक्शन को एक जगह पर इकट्ठे करना, वो होता है अकाउंट्स बेटा, वो होता है क्लासिफिकेशन। तो वही हम अकाउंट्स होते हैं सेम नेचर ट्रांजैक्शन को। सेम नेचर का मतलब क्या हुआ बेटा, आपके बीच कोई राहुल बैठा है बेटा, राहुल से रिलेटेड जितनी भी ट्रांजैक्शन है वो कहां आएंगी? वो आएंगी बेटा राहुल अकाउंट में। वो कहां आएंगी? राहुल अकाउंट में। ओके, और कोई राजन बैठा है, राजन से रिलेटेड सारी ट्रांजैक्शन कहां आएंगी? राजन अकाउंट में। फर्नीचर है बेटा, फर्नीचर से रिलेटेड सारी ट्रांजैक्शन कहां आएंगी? फर्नीचर अकाउंट में। तो जैसा नेचर है, सेम नेचर वाली, लाइक नेचर वाली, आपने छोटे क्लास में पढ़ा होगा बेटा, लाइक आइटम और unlike item, like nature item और unlike nature item. Like nature का मतलब क्या है? एक जैसी, है ना, जो जिनका नेचर एक है। ओके, तो उनको एक जगह पर क्या करते हैं? रिकॉर्ड करते हैं। एक जगह पर क्या करते हैं? ऐड करते हैं। एक जगह पर क्या करते हैं? सब्ट्रैक्ट करते हैं। तो एक ही जगह पर सेम नेचर आइटम को रिकॉर्ड करना, ऐड करना, सब्ट्रैक्ट करना, ये हमारा अकाउंट्स का काम होता है। अकाउंट्स में हम हमारे business में जितने भी लोगों के साथ हमारे रिलेशन हैं, चाहे वो हमारे कस्टमर हैं, चाहे वो हमारे सप्लायर हैं, हमारे पास हमारा प्यारा सा पैनल है, ये स्मार्ट बोर्ड है, हमारे पास एक अच्छा सा कैमरा है, हमारे पास बहुत ही अच्छी क्वालिटी वाले माइक हैं, हमारे पास एसी हैं, इन सब का अकाउंट बनेगा बेटा। तो हम क्या करते हैं, वी कीप सेपरेट रिकॉर्ड, हम सेपरेट रिकॉर्ड रखते हैं किस चीज का, of each individual, of each individual asset, liability and expense and income. कुछ भी हो, इनकम का भी अलग रिकॉर्ड होगा, एक्सपेंस का भी अलग रिकॉर्ड होगा, हमारे एसेट का भी अलग रिकॉर्ड होगा, और ईच इंडिविजुअल जो ह्यूमन बीइंग है जिनको हमने गुड्स सेल किया है या फिर उनसे गुड्स बाय किया है, उस सब के बारे में हम क्या करते हैं, डिस्कस करते हैं बेटा। ठीक है, ये है हमारा अकाउंट्स।
उसके बाद आता है बड़ी ही मोस्ट इंपॉर्टेंट टर्म जिसका नाम क्या है? कैपिटल। अब, अब तक आपने बेटा कैपिटल के बारे में क्या सुना होगा? कैपिटल का मतलब राजधानी होता है। इंडिया की कैपिटल क्या है? दिल्ली है। तो बेटा ऐसी हमारी accounting की भी कैपिटल है। अकाउंट्स में कैपिटल क्या होता है? ये भी जैसे दिल्ली इंडिया में बड़ा ही इंपॉर्टेंट प्लेस है, बड़ी ही इंपॉर्टेंट, अ, सिग्निफिकेंस रखता है हमारे इंडिया के नाम में, इंडिया कंट्री में, वैसा ही accounting में हमारा कैपिटल है। ये भी हमारे लिए बड़ा ही इंपॉर्टेंट टर्म है। कैपिटल का मतलब क्या होता है? इसके बिना तो sir business ही स्टार्ट नहीं होता। कि होता क्या है sir, पहले ये बताइए। तो कैपिटल का मतलब क्या होता है? जैसे बेटा देखिए, मैं एक business स्टार्ट करना चाहता हूं, मैं एक business स्टार्ट करना चाहता हूं बेटा, एक्चुअल में मैं एक रेस्टोरेंट खोलना चाहता हूं बेटा। रेस्टोरेंट का नाम रखते हैं Rajan secret recipe, Rajan secret recipe. ये हमने एक रेस्टोरेंट खोला। रेस्टोरेंट सिर्फ इच्छा जताने से नहीं खुल जाता बेटा, आपको क्या लगाना पड़ेगा? उसके अंदर पैसा इन्वेस्ट करना पड़ेगा। तो जब पैसा इन्वेस्ट करते हैं तो पैसा इन्वेस्ट करने, मेरे पास बेटा 3 लाख रुपीस हैं मेरे पास अपने, मैंने 3 लाख रुपीस को क्या किया, मेरे business में इन्वेस्ट कर दिया। ये देखिए बेटा हमारा प्यारा सा रेस्टोरेंट हम खोलने वाले हैं। अब रेस्टोरेंट खोलने के लिए मुझे पैसा चाहिए, मैंने पैसा 3 लाख रुपए business में लगा दिया। अब जो business में पैसा मैंने लगाया है, मैं कौन हूं? मैं ओनर हूं, मैं इसका मेन शेफ हूं। तो जो business में पैसा लगाया उसे क्या बोलते हैं बेटा? उसको बोलते हैं कैपिटल। जो business में ओनर द्वारा पैसा लगाया जाता है, जो business में ओनर पैसा लगाता है उसको क्या बोलते हैं? कैपिटल बोलते हैं। तो amount invested by owner is called a capital. I think समझ गए होंगे बेटा। अगर आप राहुल business स्टार्ट करना चाहता है, राहुल एक स्कूल खोलना चाहता है, उस स्कूल के लिए क्या लगेगा बेटा? पैसा लगेगा। तो जब राहुल जितना पैसा लगाएगा उसको बोलते हैं कैपिटल। ओके, तो कैपिटल sir सिर्फ कैश लगाने को कैपिटल बोलेंगे? नहीं बेटा, अगर आप कैश लगाओगे वो भी कैपिटल है, अगर कुछ गुड्स लगाओगे वो भी कैपिटल है, या कोई एसेट लगाओगे वो भी कैपिटल है। sir कैसे? देखिए बेटा, मैंने रेस्टोरेंट खोल लिया, मेरे पास घर पे 50 चेयर्स पड़ी हैं, मेरे पास घर पे 50 चेयर्स पड़ी हैं। मैंने कहा बेटा 50 चेयर्स हैं, नहीं तो मुझे मार्केट से बाय करनी पड़ेंगी, मैं वही चेयर अपने रेस्टोरेंट में यूज कर लेता हूं, बड़ी अच्छी चेयर्स हैं बेटा। तो मैंने वही चेयर्स रेस्टोरेंट में यूज कर ली। मेरा फर्नीचर है, मैंने फर्नीचर रेस्टोरेंट में यूज कर लिया। मेरे पास लैपटॉप है, मैंने लैपटॉप भी रेस्टोरेंट में यूज कर लिया। तो इसका मतलब अब क्या हुआ बेटा, जो एसेट है, एसेट मैं जो एसेट business में अपनी एसेट यूज कर रहा हूं घर से लाकर, कैश नहीं लाया बेटा, मेरे पास ऑलरेडी लैपटॉप था, मैं वही एसेट business में यूज कर रहा हूं, उस एसेट को भी क्या बोलेंगे? कैपिटल बोलेंगे। जैसे मैंने 3 लाख तो कैश लगाया, 1 लाख रुपए का फर्नीचर लगा दिया, वन लाख रुपीस का फर्नीचर लगा दिया, तो मेरी टोटल कैपिटल कितनी हुई? फोर लाख। टोटल कैपिटल कितनी हुई? फोर लाख। इसके अलावा बेटा मेरे पास क्या था घर पे, अब, अब रेस्टोरेंट में किस चीज का सामान बनेगा बेटा? रेस्टोरेंट में हम मोमोज की बात कर लेते हैं, रेस्टोरेंट में मोमोज किसके बनेंगे? मोमोज मैदा के बनेंगे, वेजिटेबल चाहिए। मैंने स्टार्ट किया, घर पे वेजिटेबल सारी पड़ी थी बेटा, मैं सारी वेजिटेबल वैसे की वैसे उठा के ले गया। तो वेजिटेबल मेरे लिए क्या है? गुड्स है। मेरे लिए क्या है? मेरे रेस्टोरेंट के लिए क्या है? गुड्स है, उसी से माल बनेगा बेटा। शेक के लिए घर पे मिल्क था, मैं बेटा घर पे घर से मिल्क ले गया, तो वो क्या रहेगा बेटा? वो रहेगा गुड्स में। मैंने कैश लगाया, मैंने गुड्स लगाया, मैंने एसेट लगाई। तो कोई भी कैश, गुड्स, एसेट अगर बिजनेसमैन इन्वेस्ट करता है business के अंदर, उसको बोलेंगे बेटा कैपिटल। बड़ी प्यारी टर्म है कैपिटल। कैपिटल का मतलब क्या हुआ? Amount invested by owner is called a capital. अब देखिए बेटा, अब क्या हुआ, जैसे आपको पता है बेटा हमने क्या ओपन किया था? रेस्टोरेंट। देखिए बेटा, हम बड़ी, बड़ी प्यारी सी कहानी है बेटा ये। हमने रेस्टोरेंट ओपन किया, ये रेस्टोरेंट बड़ा प्यारा सा रेस्टोरेंट हमने ओपन कर लिया। हमारे रेस्टोरेंट का नाम है राजन सीक्रेट रेसिपी। बड़ा ही प्यारा रेस्टोरेंट है। यहाँ पर हम बड़ा सा अच्छा सा गेट बना देते हैं। ये देखिए बेटा, ये हमारा रेस्टोरेंट हो गया। अब रेस्टोरेंट में क्या हुआ बेटा, रेस्टोरेंट हमने ओपन कर लिया, यहाँ पर हमने सीटिंग कर ली, टेबल लगा दिया, ऐसे करके टेबल लगा। देखिए बेटा कितना प्यारा रेस्टोरेंट है। अब यहाँ पर हमने क्या किया, अब हमारे घर पे क्या हुआ, अब रेस्टोरेंट है, हमारे घर पे मेहमान आ गए। अब बेटा अपना रेस्टोरेंट होते हुए कहीं बाहर से कुछ खाने को लेकर आऊंगा बेटा तो अच्छी बात थोड़ा ही है बेटा। तो हमने क्या किया बेटा, मैंने कॉल की शेफ को कि दो प्लेट चाउमीन के और एक प्लेट मंचूरियन और एक प्लेट चीज चिल्ली पैक कर दो, मैं अभी घर से भेज रहा हूं किसी को और घर पे भिजवा देना, आज घर पे मेहमान आए हैं। तो बेटा उसने क्या किया, एक पैकेट में न्यूडल का, मंचूरियन, चीज चिल्ली, ये तीन पैकेट मेरे घर पे भिजवा दिए बेटा। अब ये घर पे आ गया बेटा। अब मेरे खुद का रेस्टोरेंट है, क्या मुझे पे करना पड़ेगा बेटा इसके लिए? नहीं पे करना पड़ेगा sir. पे क्यों करूंगा बेटा, मेरा खुद का रेस्टोरेंट है। ओके, तो ये जो मेरे घर पे गया बेटा, इसके साथ साथ मैंने क्या किया, आपको पता है बेटा हमारे इंडिया की रस्म होती है बेटा, घर पे हमारे कोई आता है, मेहमान आता है, या हमारी बेटी आती है, या हमारी बहन आती है, या हमारी बुआ जी आते हैं, तो हम क्या करते हैं उनको बेटा एक शगुन के तौर पर कुछ देते हैं बेटा, कैश में, है ना। तो बेटा इसके साथ मैंने क्या किया, जो लेने गया था सामान, मैंने उसको बोला कि ग्यारह सौ रुपये या इक्कीस सौ रुपये बेटा नगद भी उठा लाइयो, वो कैश भी ले आया बेटा।
ये लो बेटा, वो कैश भी ले आया। अब देखिए बेटा, मेरे business से मैंने क्या विड्रॉ किया, मेरे business से मैंने कैश निकाला, मेरे business से मैंने क्या निकाला, मेरे business से मैंने स्टॉक निकाला, मेरे business से मैंने गुड्स निकाला। अच्छा sir, बहुत अच्छी बात है, बात समझ आ रही है बेटा। तो अब ये दोनों ही मैं कहां यूज कर रहा हूं, मैं अपने पर्सनल यूज के लिए कर रहा हूं, मेरा पर्सनल यूज है। Business और मैं दोनों अलग-अलग बंदे हैं बेटा। Business का मेरे रिश्तेदारों से कोई लेना देना नहीं है। मैंने अपने रेस्टोरेंट से chowmein, Manchurian, cheese chilli pack करवाई और इक्कीस सौ रुपये नगद लेकर आया बेटा, इक्कीस सौ रुपये नगद लेकर आए। अब दो दो हजार का, दो हजार का नोट नहीं लेकर आएंगे बेटा, वो तो बंद हो गया है, है ना। पांच सौ पांच सौ के चार नोट ले आए। तो sir इस, इसको क्या बोलेंगे, इसको बोलेंगे बेटा ड्राइंग। इसको क्या बोलेंगे, ड्राइंग। Sir बड़ा अच्छा समझ आया ड्राइंग का मतलब क्या होता है। तो ड्राइंग का मतलब है एनी कैश और गुड्स विड्रॉन बाय ओनर। अगर कोई कैश या गुड्स ओनर विड्रॉ करता है for personal use, personal use के लिए आप business में से कुछ भी विड्रॉ करते हो, विड्रॉ करने का मतलब क्या होता है, निकालते हो, तो उसको क्या बोलते हैं, उसका नाम है ड्राइंग। उसका नाम क्या है, ड्राइंग। देखिए बेटा बड़ा ही प्यारा समझ आ गया ड्राइंग, कैपिटल समझ आ गई, ड्राइंग समझ आ गई। इसके बाद बेटा आगे चलते हैं हम। अब आता है बेटा देखिए, अब वही बात करेंगे रेस्टोरेंट की। रेस्टोरेंट में क्या हुआ बेटा, रेस्टोरेंट हमारा अच्छा चलने लगा। वही हमारा रेस्टोरेंट है, बार बार बनाना पड़ रहा है हमको, राजन सीक्रेट रेसिपी। रेस्टोरेंट को हमने बेटा क्या किया, हम एक जगह, बड़ा, बहुत बड़ा शहर है हमारा, हमने पहले एक जगह पर था, अब हमने दूसरी ब्रांच भी खोलनी है। क्यों बेटा, हमारा काम बड़ा अच्छा चल रहा है। अब दूसरी जगह पर खोलने के लिए क्या चाहिए बेटा, पैसा चाहिए। अब मैंने सारा पैसा मेरे रेस्टोरेंट में लगा रखा है बेटा, अब मुझे दूसरा रेस्टोरेंट खोलना है, उसके लिए मुझे पैसा चाहिए। मैंने क्या किया बेटा, पैसा चाहिए हो तो कहां से मिलेगा, हमारे इंडिया में बेटा, हमारे पूरे वर्ल्ड में bank नाम की एक चीज होती है बेटा, जहां पर जाइए उनको अपना ऑब्जेक्टिव बताइए, अगर उनको ऑब्जेक्टिव सही लगता है तो बेटा आपको वो क्या करेंगे, लोन दे देंगे बेटा। मैंने bank से लोन लिया फोर लाख रुपीस का, मैंने bank से लोन लिया फोर लाख रुपीस का। Sir ये क्या है, अब ये मैंने business में लगा दिया। Sir ये आपने business में लगाया, इसको कैपिटल बोलेंगे बेटा? नहीं, इसको कैपिटल नहीं बोलते। Sir क्यों, बात तो वही है बेटा, वो मेरा पैसा था, जो मैंने मेरा पैसा लगाया उसको बोलेंगे कैपिटल, जो लोन पे लेकर लगाया उसको बोलेंगे लायबिलिटी। Sir लायबिलिटी क्या है? लायबिलिटी का मतलब है firm is liable to pay to the outsider. हम लाइबल हैं, हम लाइबल हैं क्या करने के लिए, पे करने के लिए। अगर आपने पैसा लिया है चार लाख रुपया तो आपको री-, रीपेमेंट भी करना पड़ेगा।
आपको रीपे भी करना पड़ेगा, आपको वापसी देना पड़ेगा। तो लायबिलिटी क्या हुई? लायबिलिटी होती है बेटा अगर हमने किसी से पैसा लिया है तो उसके बदले में हमें उसको पैसे को वापसी करना है, उसी चीज को क्या बोलते हैं? लायबिलिटी। हम लाइबल हैं, हम लाइबल हैं क्या करने के लिए? पे करने के लिए। किसको? आउटसाइडर को, ओनर नहीं, आउटसाइडर। आउटसाइडर कौन हो सकता है? आउटसाइडर bank हो सकता है, आउटसाइडर हमारे मामा जी हो सकते हैं, हम मामा जी से पैसे भी ले सकते हैं, हम चाचा जी से पैसे भी ले सकते हैं। तो जिनसे भी पैसा लेते हो, business के अलावा, ओनर के अलावा कहीं से भी पैसा उधार लेते हो या कोई स्टॉक उधार लेते हो, वो हमारे लिए क्या रहेगी? लायबिलिटी रहेगी कि आपने कुछ पे करना है, किसी को पैसा पे करना है। ठीक है, तो अब लायबिलिटी का मतलब क्या होता है? Liability is equal to asset minus capital. Liability का मतलब क्या होता है? Asset minus capital. Sir इसका मतलब भी बताइए हमें। देखो बेटा बताते हैं, मैंने स्टार्टिंग पिछले स्लाइड में आपने देखा होगा मैंने कितने रुपए लगाए थे, मैंने 4 लाख लगाए थे। 3 लाख रुपए मैंने कैश लगाया था, 1 लाख रुपए का फर्नीचर लगाया था। ओके, तो मेरे पास अभी 4 लाख और लगाए, इसको भी मैंने एक रेस्टोरेंट में खोला। मेरे पास जो एसेट है वो है 8 लाख रुपीस की। 2 रेस्टोरेंट है मेरे, 2 ब्रांचेज हैं, 2 ब्रांचेज में मेरे पास एसेट है मेरी 8 लाख रुपीस की। इसमें से मैंने खुद ने कितना लगाया है? खुद ने लगाया है 4 लाख। अभी आपने पीछे डिस्कस किया, 3 लाख रुपए मैंने कैश इन्वेस्ट किया, 1 लाख रुपीस का फर्नीचर इन्वेस्ट किया, 4 लाख तो मेरे खुद के हैं, जिसको क्या बोलते हैं? कैपिटल बोलते हैं। अब प्रॉपर्टी कितने की है business की? 8 लाख की। अगर 8 लाख की प्रॉपर्टी में से 4 लाख जो खुद वाले हैं वो घटा दें तो क्या बचेगा? वो 4 लाख बचेंगे जो bank से ले रखे हैं। तो देखिए बेटा, 4 lakh liability is equal to asset minus में कैपिटल। उसके बाद liability, there are two type of liability, one is a internal and second is a external. One is a internal means within a business. Within a business means the business has to pay to the owner, to owner. अब ओनर को क्या देना है? ओनर को 4 लाख रुपए देने हैं, उसे क्या बोलते हैं? कैपिटल। उसको क्या बोलते हैं? कैपिटल। ओनर को 4 लाख रुपए देने हैं, उसको क्या बोलते हैं? कैपिटल। ठीक है, तो जो ये इंटरनल लायबिलिटी है 4 लाख रुपीस, ये क्या है? इंटरनल लायबिलिटी है, ये इंटरनल लायबिलिटी है। और जो 4 लाख रुपए bank वालों को देने हैं वो क्या है? वो sir बाहर वाले हैं, वो बाहर वाले हैं, जो उनको देनी है वो क्या है? एक्सटर्नल। बड़ा ही प्यारा एग्जांपल जो बन गया ना कि जो business में, business ने, business और बिजनेसमैन दोनों अलग-अलग बंदे हैं बेटा, आपको पता ही है। business ने जो ओनर को देने हैं पैसे, ओनर को किस चीज के देने हैं? ओनर ने business में पैसे लगाए थे बेटा, ओनर ने business स्टार्ट किया था, स्टार्ट करने के लिए उसने पैसा लगाया था, तो जो ओनर ने पैसा लगाया वो को क्या, कौन सी लायबिलिटी है? इंटरनल। business के लिए तो लायबिलिटी है ना बेटा, business के लिए लायबिलिटी कैसे है? देखिए अब जो आर एस आर रेस्टोरेंट है हमारा, राजन सीक्रेट रेसिपी हमारा रेस्टोरेंट है, तो वो रेस्टोरेंट अलग है, अकाउंट्स उसके बनते हैं, मेरे नहीं बनते, अकाउंट्स उसके बनते हैं। वो मेरे को कह रहा है राजन जी आपने मेरे को शुरू किया, मुझे बनाया, आपने कुछ पैसा लगाया था मुझे, कितना रुपया, 4 लाख रुपए लगाए थे आपने, वो 4 लाख रुपए सर मैं आपको वापसी दूंगा। मैंने कहा बिल्कुल देने भी चाहिए बेटा आपको वापसी, तो वापसी दूंगा, आप वापसी कैसे दोगे मुझे? कहता जी मैं आपको प्रॉफिट कमा कमा के दूंगा। मैंने कहा बहुत अच्छी बात है, मुझे प्रॉफिट आएगा। तो जो 4 लाख रुपए business ने मुझे देने हैं, पर मैं क्या हूं, मैं घर का आदमी हूं या बाहर का आदमी हूं? मैंने स्टार्ट किया उसको तो मैं घर का आदमी हूं, तो इसे बोलते हैं इंटरनल लायबिलिटी। देने तो हैं business को, लायबिलिटी तो है, बट कौन सी लायबिलिटी है? इंटरनल। तो इंटरनल लायबिलिटी का आपसे एग्जांपल पूछ ले तो आप क्या बोलोगे बेटा? इंटरनल लायबिलिटी का एग्जांपल है कैपिटल। इंटरनल लायबिलिटी का एग्जांपल क्या है? कैपिटल। कि business ने business के ओनर को पैसे देने हैं, वो है कैपिटल। ऐसा आता है एक्सटर्नल। एक्सटर्नल का मतलब क्या है? आपने आउटसाइडर को पैसे देने हैं। आउटसाइडर कौन होता है? आउटसाइडर बाहर वाला होता है सर, जिसको बाहर पैसे देने हैं। तो आउटसाइडर को पैसे देने हैं, तो आउटसाइडर को पैसे देने में दो तरह की बेटा पेमेंट होती है, दो तरह की लायबिलिटीज होती हैं। एक होती है नॉन करंट, एक होती है करंट। अब इनका मतलब क्या है? बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक, तो हम इसके बारे में डिस्कस करते हैं बेटा। ये देखिए, अभी हम बात करते हैं हमारी लायबिलिटीज के बारे में। पहली लायबिलिटी हमारी नॉन करंट लायबिलिटी। हम कलर बड़ा अच्छा प्यारा सा कलर चूज करते हैं इसको बताने के लिए। ये लो जी बेटा, ये हम लेते हैं non current liability. Non current liability क्या होती है? नॉन करंट लायबिलिटी, सबसे पहले नॉन करंट का मतलब बता दूं बेटा आपको। पहले मैं नॉन करंट का मतलब बता रहा हूं बेटा आपको। ये नॉन करंट है। नॉन करंट का मतलब होता है लॉन्ग टर्म। क्या मतलब होता है? Long term. Sir current का मतलब क्या होता है? करंट का मतलब होता है बेटा शॉर्ट टर्म। करंट का मतलब होता है शॉर्ट टर्म। अच्छा सर समझ आ गया कैसे बेटा। नॉन करंट लायबिलिटी का मतलब क्या है? Long term liability. Long term liability का मतलब क्या होता है सर? लायबिलिटी का मतलब क्या होता है? लायबिलिटी का मतलब होता है बेटा हमने पैसे किसी को देने हैं। जो लॉन्ग टर्म लायबिलिटी का मतलब क्या हुआ? हमने किसी को पैसे देने हैं बट थोड़े लंबे समय के बाद देने हैं, उसे क्या बोलते हैं? Non current liability. Current liability क्या होता है सर? करंट का मतलब शॉर्ट टर्म, लायबिलिटी का मतलब पैसे देने हैं। जो पैसे आपको थोड़े से समय के बाद देने हैं, छोटे समय के बाद देने हैं, वो क्या है? Short term liability. आइए बेटा क्लियर हो गया मीनिंग। तो नॉन करंट लायबिलिटी क्या है बेटा? Due for payment in a long period. आपको पेमेंट करना है एक लॉन्ग पीरियड। जैसे कि हमने bank से लोन लिया था बेटा, आपको याद होगा, भूलिएगा नहीं बेटा। देखिए किसी से पैसे लेके कभी भूलिएगा नहीं। हमको, हम अकाउंट्स वाले हैं, हमको बेटा एक रुपए व्यवहार में हमें अच्छा रहना है। हमने किसी से पैसे लिए तो हमने समय पर उसको पैसा देना है। हमने आरएसआर शुरू किया था हमारा रेस्टोरेंट, तो रेस्टोरेंट में हमने 4 लाख रुपए bank से लोन लिया था बेटा। bank ने क्या किया था, bank बोलता sir 5 साल के अंदर आप वापसी दे देना, मैंने 5 ईयर के अंदर आपको रीपे करना है, you have to repay our loan within a 5 year. Okay sir, so 5 year it's a short period और लॉन्ग पीरियड? Sir क्या बोलें बेटा, चलो मैं बता देता हूं। अगर एक साल की बात करें, विद इन अ ईयर की बात करें, वो शॉर्ट टर्म होता है अकाउंट्स में। अगर एक साल से प्लस जाएगा तो वो लॉन्ग टर्म हो जाएगा। तो ये क्या है, फॉर 5 ईयर के लिए हमारी इंस्टॉलमेंट बनी, हमने आफ्टर 5 ईयर इसको पे करना है, तो ये कौन सी लायबिलिटी हुई? ये sir नॉन करंट लायबिलिटी हुई। मैंने 50,000 रुपी का स्टॉक लिया था, 50,000 रुपी का स्टॉक लिया था, कहां से? सेठ मोतीलाल से, दुकान है उनकी करियाना की। हमने सेठ मोतीलाल से 50,000 रुपए का राशन उठाया। अब राशन वाला कितने के दिन रुकेगा sir? वो तो, अ, 4 मंथ, 5 मंथ, 6 मंथ, इससे ज्यादा नहीं रुकेगा sir वो, तो हमें पे करना पड़ेगा। We have to pay within a 5 months, we have to pay within a 6 month, है ना, 5 month, 6 month, 7 month. So what is it, which type of liability it is, current और नॉन करंट बेटा? Sir current liability. Current liability का मतलब क्या हुआ कि हमें जो पैसा विद इन अ ईयर देना है वो करंट लायबिलिटी है, और जो पैसा हमने एक साल दो साल के बाद देना है वो नॉन करंट लायबिलिटी है। बिल्कुल बहुत ही अच्छे तरीके से समझ आ गया बेटा। तो नॉन करंट लायबिलिटी जो लॉन्ग पीरियड में देनी है, इसे लॉन्ग, जैसे कि लॉन्ग टर्म लोन जो हमारा 5 ईयर का था, एक साल से प्लस गया तो लॉन्ग टर्म बना देंगे हम उसको। और करंट लायबिलिटी है which are to be paid in future means within a 1 year, within a 1 year we have to pay within a 1 year is called a current liability, और which have to pay within a, we have to pay within a, uh, after, after 1 year is called a non current liability. अगर एक साल के बाद देने हैं तो वो करंट लायबिलिटी है, अगर विद इन अ ईयर देने हैं तो वो, सॉरी, अगर आपको एक साल के अंदर देने हैं तो वो करंट है, एक साल के बाद पैसा देना है तो वो नॉन करंट लायबिलिटी है बेटा। बड़ा ही अच्छा प्यारा सा टॉपिक। अब sir करंट लायबिलिटी के कुछ एग्जाम्पल दे दीजिए बेटा, जैसा कि होता है bank ओवरड्राफ्ट, इसके बारे में बताएंगे बेटा सारा, इसके बारे में सब बताएंगे। bank ओवरड्राफ्ट के बारे में चलो मैं बता देता हूं बेटा आपको, ज्यादा, अ, डिटेल में नहीं जाएंगे। bank ओवरड्राफ्ट क्या होता है, मेरे अकाउंट में 10,000 रुपीज हैं, मेरे अकाउंट में टेन थाउजेंड रुपी हैं, मैंने चेक काट दिया, चेक इशू कर दिया फिफ्टीन थाउजेंड का, मैंने चेक दे दिया किसी को फिफ्टीन थाउजेंड का, ये लो बेटा, मैंने चेक कितने का दे दिया, फिफ्टीन थाउजेंड का, बट मेरे अकाउंट में तो टेन थाउजेंड है, तो क्या करेंगे बेटा? तो अब क्या करना है बेटा, bank में चेक गया, bank वाले का मेरे पास फोन आया कि sir आपका चेक आया है पंद्रह हजार रुपए का। मैंने कहा sir मेरे अकाउंट में तो टेन थाउजेंड है, अगर चेक बाउंस हो गया, अगर चेक डिसऑनर हो गया तो sir मेरी बेइज्जती हो जाएगी। क्यों? वो बोलेंगे sir इनके अकाउंट में तो पंद्रह हजार रुपये नहीं है, वो मेरे से डील नहीं करेंगे, तो sir क्या करें? मैंने बोला आप ना एक बार उसका चेक पास कर दीजिए, क्लियर कर दीजिए, उनको फिफ्टीन थाउजेंड दे दीजिए। bank वाला कहता sir आपके तो टेन थाउजेंड है। मैंने कहा पांच हजार रुपये उधार दे दो यार, दो दिन बाद आपको पांच हजार रुपये दे दूंगा, आप दो दिन का ब्याज ले लेना, bank का तो काम ही ब्याज पे है, है ना। तो bank ने मेरा चेक इशू कर दिया, bank ने मेरा चेक इशू कर दिया। अब दो दिन बाद मैंने बैलेंस पूछा, मेरा बैलेंस था minus five thousand, minus five thousand आएगा बेटा, दस हजार रुपये था चेक हमारा इशू हो गया पंद्रह हजार रुपये का, चेक हमारे अकाउंट से निकल गए पंद्रह हजार रुपये थे टेन थाउजेंड, माइनस का पांच, पांच हजार रुपये है। तो बेटा ये क्या होता है, इसे बोलते हैं bank ओवरड्राफ्ट। इसे क्या बोलते हैं, bank ओवरड्राफ्ट। अब मैंने क्या बोला था, आपने मेरी लैंग्वेज पे ध्यान दिया बेटा, मैंने वर्ड्स पे ध्यान दिया, मैंने क्या बोला था, sir मैं दो दिन बाद आपको पेमेंट कर दूंगा। अगर आप बोलते हैं कि sir मैं चार साल बाद पेमेंट करूंगा, बेटा वो चेक इशू नहीं करना था उन्होंने। मैंने बोला दो दिन बाद पेमेंट कर दूंगा, चार दिन बाद पेमेंट कर दूंगा, हफ्ते बाद पेमेंट कर दूंगा या महीने बाद पेमेंट कर दूंगा, ये चला जाएगा। तो bank ओवरड्राफ्ट कौन सी लाइबिलिटी हुई, करंट लाइबिलिटी sir. क्यों बेटा? क्योंकि sir आप with in a one month पे कर रहे हो, with in a one year पे कर रहे हो, तो ऐसे करके बेटा ये हमारी सारी लाइबिलिटीज होती हैं। इसके बारे में हम सारा पढ़ेंगे अभी, कोई दिक्कत नहीं है। इसको शॉर्ट टर्म लोन भी बोलते हैं। शॉर्ट टर्म लोन का मतलब क्या है कि एक साल के लिए जो लोन लिए जाते हैं उनको क्या बोलते हैं, शॉर्ट टर्म लोन। ठीक है बेटा, तो ये हमारा लाइबिलिटी है। इसके बाद आता है हमारा एसेट। इसके बाद क्या आता है, एसेट। Sir एसेट क्या होता है? एसेट का मतलब होता है बेटा प्रॉपर्टी ऑफ business. एसेट का मतलब क्या होता है, प्रॉपर्टी ऑफ business. एसेट का मतलब है प्रॉपर्टी ऑफ business. एसेट का मतलब होता है प्रॉपर्टी ऑफ business. तो और sir क्या होता है, एसेट का मतलब होता है amount due it from others. जो पैसा हमने लोगों से लेना है वो भी हमारी एसेट है, बिल्कुल एसेट है sir. मैंने किसी से पैसा लेना है, मैंने रेस्टोरेंट है, जैसा कि आप जानते हो बेटा हमारा आर एस आर एक रेस्टोरेंट है। रेस्टोरेंट पे बच्चे आते हैं बेटा, उधार खा के चले जाते हैं बेटा, तो मैंने उनसे पैसे लेने हैं, वो मेरी क्या है, एसेट है, वो मेरी क्या है, एसेट है। अब मैंने किसी बच्चे से बेटा टेन थाउ-, अ, वन थाउजेंड रुपी लेना है, वो एट हंड्रेड रुपी दे गया बेटा, टू हंड्रेड रुपी देने थे, उसके बाद वो हमारे रेस्टोरेंट पे खाने ही नहीं आया। तो क्या करें, जो आजकल बेटा कई कर जाते हैं ना, तो 200 रुपीज मैंने क्या किया, वो पैसे देने ही नहीं आया, वो मेरे पैसे डूब गए, उसको बोलते हैं बैड डेट्स। वो बुरे डेट्स थे, वो बुरे कर्जे थे, हमने जिनसे पैसा लेना था वो डूब गए, उनको बोलते हैं बैड डेट्स। आगे पढ़ेंगे बेटा। तो और एसेट क्या होती है? प्रॉपर्टी होती है हमारे business की। जैसे we have this panel, AC, camera, car, bike, furniture, है ना, ये हमारी क्या है? ये हमारी एसेट है। हमारे पास ग्रेट जीनियस ऐप भी है। sir वो क्या है? वो भी हमारी एसेट है। sir वो कोई चीज थोड़ा होती है, बट बेटा हमारी एसेट है। कैसे? जो चीज दिखती नहीं है वो भी एसेट होती है बेटा। हमारा गुडविल, हमारा गुड ग्रेट जीनियस ऐप का हमारा नाम बहुत अच्छा बन गया है मार्केट में। उन्होंने बताया बेटा, बच्चों ने फीडबैक आते हैं बच्चों के कि sir यहाँ पर हमारा जो स्टाफ है, हमारे टीचर्स हैं ग्रेट जीनियस ऐप के, ग्रेट जीनियस प्लेटफॉर्म के जो टीचर हैं, बड़े ही बेहतरीन टीचर हैं बेटा, बड़े ही बेहतरीन तरीके से पढ़ाई करवाते हैं, बच्चों के लिए उनकी एक एक प्रॉब्लम को सोल्यूशन किया जाता है। तो ये हमारे लिए क्या है? ये भी मेरी एसेट है, हमारी एसेट है बेटा ये, ठीक है। तो एसेट क्या होती है? तो पहला जिनसे पैसा लेना है वो भी एसेट होती है। प्रॉपर्टी ऑफ business ये हमारी एसेट है, जिस चीज पर मेरा पोजेशन है, जिस चीज पर मेरा अधिकार है, वो मेरी एसेट है। और बेनिफिट होगा, एसेट का मतलब क्या होता है? एसेट बेटा सबसे पहले एसेट वैल्यूएबल होती है। एसेट क्या होती है? वैल्यूएबल होती है। एसेट क्या होती है? मॉनेटरी टर्म में होती है, ठीक है। तो ये एसेट का बेनिफिट कब होगा? फ्यूचर में। तो एसेट का मतलब क्या है? जिस चीज का बेनिफिट होगा फ्यूचर में, हमारी प्रॉपर्टी है, वो हमारी एसेट है। sir कुछ एग्जांपल देंगे? I have a cash, it's my asset. I have a bank balance, it's my asset. My stock is my asset. My furniture is my asset. My machinery is my asset. Building is my asset. Debtor, what is a debtor? Amount due it from others, जिनसे हमने पैसा लेना है वो उसको डेटर बोलते हैं बेटा। ये क्या बोलते हैं? डेटर। ये भी मेरी एसेट है। गुडविल, गुडविल क्या है? द ग्रेट जीनियस ऐप का बड़ा अच्छा नाम है, बहुत ही अच्छा नाम है, इसे क्या बोलेंगे? गुडविल। इसे क्या बोलेंगे? गुडविल। तो ये हमारी गुडविल है बेटा। उसके बाद जैसा लाइबिलिटी में पढ़ा वैसा एसेट में होता है, लाइबिलिटी में पढ़ा वैसा ही एसेट में होता है बेटा। क्या होता है? हमारी दो लाइबिलिटीज होती हैं, नॉन करंट लाइबिलिटी एसेट और current asset. Non current asset और current asset. Non current assets क्या होती हैं? नॉन करंट accets क्या होती हैं? सॉरी, तो नॉन करंट एसेट होती हैं बेटा जिनका पर्पस माल बनाना होता है, जिनको माल बनाने के लिए यूज करते हैं। नॉट मिंट फॉर रीसेल, Not meant for resale, बेचने के लिए नहीं ली गई है बेटा। क्या हमने एसी लगवाया, क्या सेल करने के लिए लगवाया है? हमारा एसी सेल का काम थोड़ा ही है बेटा। हमने ये पैनल लगवाया है, क्या एस, सेल करने के लिए लगवाया है? नहीं बेटा, हम इससे प्रोड्यूस करते हैं गुड्स और सर्विसेज, हम इससे क्या करते हैं, प्रोड्यूस करते हैं, हम हमारी सर्विसेज दे रहे हैं आपको इसके जरिए, तो ये बेचने के लिए नहीं है। तीसरी चीज बेटा, लॉन्ग टर्म यूज, हम चाहते हैं हमारी जो एसेट हैं वो लंबे समय तक चलें, जैसे कि मशीनरी, आपने बिल्डिंग बाय करी, हमने शॉप बाय करी, हमने ऑफिस हमारा बाय किया, हमने एसेट बाय करी, हमने कार बाय करी, किस लिए बाय करी बेटा? यूज करने के लिए, लॉन्ग टर्म यूज के लिए। तो ऐसी एसेट को क्या बोलते हैं? नॉन करंट एसेट, जिनको बेचने के लिए नहीं लेते हैं हम, ठीक है। और करंट एसेट क्या होती हैं? जिनको बेचने के लिए लेते हो। कैसे sir? देखिए बेटा, हमने आर एस आर रेस्टोरेंट खोला था, आर एस आर हमने रेस्टोरेंट खोला था, ये रेस्टोरेंट क्या हमने सेल करने के लिए लिया? नहीं sir, ये आपने not meant for resale, not meant for sale, ये हमारी कौन सी एसेट है sir? आपकी नॉन करंट एसेट है। इसके अंदर मैंने हमारी चाउमीन बनाई, नूडल जिसे बोलते हो बेटा, हमने मंचूरियन बनाया, है ना, खाने के बच्चे बड़े शौकीन हैं, हमने चीज चिल्ली बनाई। ये, ये, ये क्या है? ये, ये आपने बेटा लंबे समय के लिए बनाया है? नहीं sir, हम तो इसको बेचना चाहते हैं। तो ये कौन सी एसेट हुई बेटा? ये हुई करंट एसेट। बड़ा ही प्यारा सा एग्जांपल से समझ आ रहा है। हमने इसके अंदर हमने शेक बनाया बेटा, हमने शेक बनाया, ये लो जी, हमने शेक भी बना दिया। शेक बनाया, शेक किस लिए, कौन सी एसेट है sir? करंट एसेट है। ये हमारे लिए क्या है? ये सारा स्टॉक है हमारा, ये क्या है? सारा स्टॉक है, हमारे लिए गुड्स है। तो ये कौन सी एसेट हुई? करंट एसेट। तो मिंट फॉर सेल, जिसे बेचने के लिए हम यूज करते हैं, convert into cash within one year, एक साल के अंदर अंदर इसको बेच के हम कैश में कन्वर्ट कर लेंगे, हम इसको बेच देंगे बेटा, कैश में कन्वर्ट कर लेंगे। बिल्कुल, हमने बेचने के लिए तो खोला है रेस्टोरेंट, हम चाहते हैं हमारा स्टॉक बिके, हम चाहते हैं हमारी चाउमीन की प्लेट्स, नूडल्स की प्लेट्स, चाउमीन, मंचूरियन, ये सब बिके, हम चाहते हैं। इसको क्या बोलते हैं? इसको बोलते हैं शॉर्ट लिव्ड। शॉर्ट लिव्ड का मतलब क्या होता है? ये थोड़े समय तक इनकी लाइफ होती है, छोटी एसेट होती हैं। एक्टिव एसेट, ये एक्टिव रहती हैं, ये एसेट एक्टिव होती हैं, ये डेली काम करती हैं बेटा, डेली हम बना रहे हैं, डेली सेल कर रहे हैं, डेली बना रहे हैं, डेली सेल कर रहे हैं, डेली पैसा आ रहा है। तो ये हमारी कौन सी एसेट है? Current asset. Current assets का मतलब होता है convert into cash within one year, एक साल के अंदर जिसको कैश में कन्वर्ट कर लोगे। जैसे कि बेटा कुछ एग्जांपल दे रहा हूं बेटा मैं आपको, जैसे कि कैश, कैश सबसे अच्छा एग्जांपल है। कैश, कैश क्या है? कैश मेरी पॉकेट में है, कौन सी एसेट है sir? करंट एसेट है। कैसे? कैश तो ऑलरेडी कैश में कन्वर्ट है। इससे बेहतरीन एग्जांपल क्या होगा करंट एसेट का?
Cash converted into cash within one year, जिस चीज को आप जल्दी से जल्दी कैश में कन्वर्ट कर लोगे, और जो ऑलरेडी कैश में कन्वर्ट है वो क्या है हमारी करंट असेट। bank में पैसा पड़ा है वो क्या है, करंट असेट। मेरे पास, अ, अगर गोल्ड की कोई चीज है वो क्या है sir, करंट असेट है। कैसे बेटा? उसको sir जब चाहो कैश में कन्वर्ट कर लो, bank में जब चाहो पैसा निकलवाया हो। मैंने लोगों से उधार लेनी है बेटा, आप मेरी शॉप पे आए, मेरे रेस्टोरेंट में आए, आपने बिल बना आपका 500 रुपए का, मैंने आपसे पैसे लेने हैं, कब दोगे बेटा? 2 महीने बाद, 3 महीने बाद, 4 महीने बाद। मैं वो पैसा कैश में कन्वर्ट कर लूंगा विद इन अ 1 ईयर। तो कैश के साथ साथ मेरा डेटर, जिसको डेटर बोलते हैं, जिनसे पैसे लेने हैं उसको क्या बोलते हैं, डेटर। और जो मेरे पास गुड्स पड़े हैं उसको क्या बोलते हैं, स्टॉक। ये भी मेरी क्या है, करंट असेट है। ठीक है बेटा। तो कैश, स्टॉक, डेटर, ये सारी हमारी क्या होती हैं, करंट accets होती हैं बेटा। और भी बहुत बेहतरीन एग्जांपल्स के साथ इनको डिस्कस करेंगे बेटा, ठीक है। तो उसके बाद हम देखते हैं बेटा, उसके बाद हम आगे हम डिस्कस करेंगे। आज हमने क्या पढ़ा बेटा, हमने एसेट के बारे में पढ़ा, लायबिलिटीज के बारे में पढ़ा, कैपिटल के बारे में पढ़ा, business ट्रांजैक्शन के बारे में पढ़ा। तो आशा करते हैं बेटा ये चैप्टर आपको बड़े ही अच्छे तरीके से समझ आ रहा है और आएगा। और दोबारा आपका welcome करते हैं हमारे बड़े ही बेहतरीन प्लेटफॉर्म पे जिसका नाम है द ग्रेट जीनियस ऐप। ठीक है, तो जुड़े रहिए हमारे साथ, ऐसे ही आपके लिए अच्छा अच्छा हम लेकर आते रहेंगे। Thank you so much, have a nice day.